Awakening with Brahma Kumaris.
Om Shanti. इन दिनों हम बात कर रहे हैं एंगर की, वो गुस्सा जिसे हम जायज़ मान लेते थे, लगता था कि हमें कहीं ना कहीं शक्ति दे रहा है, अगर हम गुस्सा नहीं करेंगे तो हमारे काम नहीं निकलेंगे। लेकिन इस पूरी बातचीत में ये बात सामने आती है कि गुस्सा एक वो डिस्टर्बेंस है, एक वो इमोशन है जो कहीं ना कहीं हमें खुशी नहीं देता है, और उसका एंटीडोट या वो फीलिंग जो उसको कम कर सकती है, उसको दूर कर सकती है, वो है पीस, शांति। लेकिन क्या है शांति? क्या जिसे हम शांति मानते हैं, कहीं हम उससे बहुत इतने शांत तो नहीं हो जाएंगे कि हमारा एनर्जी लेवल ही कम हो जाएगा? ऐसी कई बातें अभी भी आपके मन में होंगी, मेरे पास भी ऐसे कई सवाल हैं। तो आज एक बार फिर ये सफ़र शुरू करते हैं और हर बार की तरह इस सफ़र की हम सफ़र हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी। ओम शांति।
ओम शांति।
सिस्टर शिवानी, पिछले दिनों हमने खूब गुस्से को खंगाला है, <laughs> खूब अच्छी तरह से देखा है कि क्या-क्या वो बातें हैं, क्या-क्या वो चीज़ें हैं जो गुस्से को जनरेट करती हैं और क्या कुछ हमारे अंदर होता है। लेकिन एक बार फिर हर बार की तरह एक रिकैप करते हैं और गुस्से के उन स्टेप्स के से दोबारा गुजर लेते हैं जो जब शुरू होता है ये पूरा प्रोसेस और कहाँ तक पहुँचता है।
सबसे पहले तो ये समझना बहुत इम्पोर्टेंट होगा कि गुस्सा है क्या।
हम्म।
गुस्सा एक Emotional डिस्टर्बेंस है हमारी कॉन्शियसनेस में, जो क्रिएट तब होता जब वो नहीं होता जो हमें चाहिए, या वो हो जाता जो हमें नहीं चाहिए। मतलब परिस्थितियाँ और लोग जब हमारे कंट्रोल से बाहर और हमारे कहे अनुसार नहीं चलते तो वो डिस्टर्बेंस हमारे अंदर क्रिएट होता। और जनरली क्योंकि हम परिस्थिति और लोगों को उसका ज़िम्मेवार ठहरा देते हैं तो we are able to justify our anger कि वो गलत थे तो मुझे गुस्सा आया।
हम्म।
तो आज दिन तक हमने अपने गुस्से को जस्टिफाई करते गए और इसीलिए परिवर्तन करने की आवश्यकता भी नहीं समझी कि ये सही है, दूसरे लोग बिगड़ जाएंगे अगर हम गुस्सा नहीं करेंगे और उनकी है ही गलती, तो मेरा गुस्सा करना जायज़ है।
हम्म। हम्म।
But what we didn't realize is that every time we are inflicting so much of pain on ourselves.
hmm.
तो गुस्सा बार बार करना या कहें एक बार भी करना सारे दिन में, तो ये अपना ही नुकसान है, दूसरे का कम लेकिन अपना बहुत ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि यहाँ जो डिस्टर्बेंस क्रिएट होती वो यहाँ पर भी उसका प्रभाव पड़ता और फिर पूरे शरीर पर भी पड़ता।
पूरी बॉडी पे।
तो सबसे इम्पोर्टेंट है ये रियलाइज़ करना कि ये मेरी अपनी क्रिएशन है, इसको मैंने जनरेट किया और इसको मैं फिनिश कर सकती हूँ।
हम्म।
तो उसको सबसे पहले उसको ओवरकम करने के लिए हम एक अवेयरनेस में चलते हैं कि जब थोड़ा सा भी अंदर चिड़चिड़ापन की फीलिंग आए, थोड़ा सा भी कहीं कुछ मेरे कहे अनुसार नहीं चल रहा, and I can see okay I am not liking it, you know me not liking it is my या is my first stage of irritation.
hmm. वो इरिटेशन लेवल्स जो शुरू होते
Irritation थोड़ा सा अंदर आना शुरू हो गया तो उसी टाइम वो फर्स्ट स्टेज है अवेयरनेस, जागृतता कि मेरे अंदर क्या क्रिएट हो रहा है। तो अपनी क्रिएशन की शुरुआत में ही उसकी अवेयरनेस होती है। और दूसरा एक्नॉलेज करना कि yes I am creating this, आपकी वजह से नहीं ये हो रहा है, आप भले जो बोल रहे हैं बोल रहे हैं, लेकिन ये मेरी अपनी क्रिएशन है, इसको मैं क्रिएट कर रही हूँ।
हम्म।
और ये इसको एक्सेप्ट करना कि हाँ मुझे आ रहा है, उसके साथ युद्ध नहीं करना कि क्यों आ रहा है, I will have to accept it क्योंकि मुझे अब उसको फिनिश करना है।
hmm.
तो एक्सेप्ट कर लेना कि हाँ मुझे थोड़ा थोड़ा सा आ रहा है और ये मेरी अपनी क्रिएशन है, लेकिन ये मेरे अपने हाथ में है। तो अवेयरनेस क्रिएट की, एक्नॉलेज किया कि हाँ ये आ रहा है, एक्सेप्ट किया कि ये मेरी अपनी क्रिएशन है, और फिर उससे डिटैच हो जाए, अपने आप उस गुस्से के थॉट्स को देखना शुरू कर दें, watching it, watch it and see it.
हम्म। वॉचिंग ना।
तो व्हाट हैपेंस कि एक है कि जैसे ही हम अपनी कॉन्शियसनेस की जो एनर्जी है उसको वहाँ से हटा देते हैं और वहाँ से हटाकर उस थॉट्स को देखना शुरू करते हैं, तो जैसे ही हम वो एनर्जी को हटाते हैं वो जो इमोशन है वो फिनिश हो जाती है।
हम्म।
अभी क्या है, हम उस इमोशन को एनर्जी देते हैं, फ्यूल करते हैं,
फ्यूल करते रहते हैं ना। वी ऑलवेज से दैट उसने हमारे एंगर को फ्यूल किया, but I think it's our energy.
या हम खुद। जैसे एक छोटा बच्चा होता है, अगर आप वो मस्ती कर रहे हो और आप भी उसके साथ मस्ती करो तो दोनों मस्ती कर रहे हैं, लेकिन अगर आप दूर से खड़े होकर उसको देखना शुरू कर दो तो वो कॉन्शियस हो जाता है और वो जो कर रहा था वो उसको छोड़ देता है।
देख रहे
तो कॉन्शियसनेस की एनर्जी को उस थॉट से हटा के देखना शुरू करते हैं, वो इमोशन फिनिश हो जाती है। अभी हम क्या करते थे, उसको एनर्जी देते हैं, क्यों बोला, ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, अगली बार मैं ये देखूँगी। So we are giving energy to that emotion, it builds up more and more and it can stay with me till a very very long time.
हम्म।
तो उससे डिटैच हो जाएंगे and then come back to my stage, to the center कि मैं कौन। ओम शांति, ये भी अगर याद रहे तो इट मीन्स मैं एक शांत स्वरूप आत्मा हूँ। तो I come back to my stage that I am a peaceful being. तो अवेयरनेस, एक्नॉलेज, एक्सेप्ट कि हाँ आ रहा है, फिर उससे डिटैच हो जाए और then come back to my original stage.
हम्म।
तो कभी भी दिन में ये चिड़चिड़ापन, गुस्सा अगर आए तो let's go through this four five stages.
hmm.
और अगर उस टाइम नहीं कर पाते हैं तो गुस्सा करने के बाद भी भले कर लीजिए कि आज मुझे गुस्सा आया था, क्या हुआ था।
हम्म।
तो क्या होगा, एक दो बार गुस्सा करने के बाद करेंगे तो अगली बार उस टाइम भी कर सकेंगे।
गुस्से के दौरान भी हो पाएंगे।
वो अवेयरनेस, बेसिकली वो अवेयरनेस रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अवेयरनेस रहती है तो बाकी स्टेप्स करना बहुत इजी हो जाता है।
That's wonderful actually sister Shivani, because अभी तक क्या होता आ रहा था कि हमें गुस्सा इतनी आदत में घुल चुका था कि हमें एहसास ही नहीं होता था कि हमने गुस्सा किया है।
हम्म,
और, अ, अब क्योंकि जब पता है कि इतनी बात गुस्से की सुन चुके हैं, हम दूसरों को कहते थे मैं तो गुस्सा नहीं करता या आ, मुझे तो गुस्सा नहीं आता, no I am I am very peaceful person, but वो जो अंदर का चिड़चिड़ापन है, जो इंटरनलाइज एंगर जिसकी हमने पहले बात की थी, so this all stays with us, you know.
राइट, हाँ, Absolutely,
So again it may not go completely in one day, but the moment we'll start watching and going through these 5 steps, I think gradually we should be able to.
Absolutely. It is not going to go in one day. See, because why it will not go in one day?
Hmm.
क्योंकि वो बिलीफ सिस्टम्स एक दिन में नहीं जाते। अगर बिलीफ सारे एक दिन में टूटते हैं कि गुस्से के बिना काम हो सकता है, गुस्से से कोई रिजल्ट, तो तो एक दिन में चला जाएगा, लेकिन वो एक एक बिलीफ को फिनिश करने में थोड़ा सा टाइम लगता है।
Hmm.
लेकिन the journey is very simple, you know, don't give up on yourself. चाहे आपका कितना भी कड़क संस्कार हो क्रोध का, इट कैन गो, और वो पूरी तरह से जाएगा क्योंकि अवेयरनेस जाएगी।
Hmm. Hmm.
यू नो, अवेयरनेस चाहिए, बस गुस्सा आ रहा है and then it will go.
Hmm.
And ये जस्टिफिकेशन ख़त्म करनी है कि दूसरों की वजह से है। जब तक वो बिलीफ सिस्टम सबसे स्ट्रॉन्ग है कि औरों की वजह से गुस्सा है, then I will not change, then I will keep waiting for you to change.
To change, yes, you know, we've always been saying this, just a, you know, thought away. So again, the thought that I am responsible, ये, ये एक संकल्प, ये एक सोच कि मैं जिम्मेदार हूँ, इवन इफ, uh, उसके लिए अपने आप को दोषी ना ठहरा के कि ठीक है गुस्सा है भी तो कोई बात नहीं।
हम्म।
होता यह है कि हम इतने गिल्ट और एंग, मतलब अपने आप से गुस्से में चले जाते हैं फिर कि मैंने क्यों किया।
तो वो नुकसान हो जाता है। पहले गुस्सा डिस्टर्बेंस क्रिएट हुई, अब गिल्ट क्रिएट हो जाता है, फिर शेम हो जाती है, एंड फिर उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको छुपाने के लिए औरों से और गुस्सा करते हैं।
हम्म। हम्म।
यू नो, मतलब पहले गुस्सा कर देंगे, अंदर लगेगा कि मुझे करना नहीं चाहिए था, फिर और ज़ोर से बोलेंगे कि क्यों नहीं करना चाहिए था, मुझे तो करना चाहिए था आपने, you know, so it is just becomes a very cycle process and it just doesn't break anywhere.
Justification of, yeah, whole thing. And definitely sister Shivani, ये हम इस पर कितनी बातचीत कर चुके हैं और इस मुकाम पर पहुँचे हैं कि, uh, इट कैन चेंज।
Absolutely.
लेकिन अब हम आते हैं कि हमने बात की थी इमोशन और फीलिंग की, यू नो, कि हर एक इमोशन, क्योंकि इमोशन कहीं ना कहीं हम अभी तक उसे अपनी ताकत मानते थे और हम कहते थे पॉजिटिव इमोशन और negative emotion. Emotion actually is you know all, all that disturbance जो यहाँ क्रिएट होती है, तो उसका एंटीडोट या उसका जो एक फीलिंग है जो उसके एवज में कन्वर्ट होती है या आती है, वो, आ, पीस जुड़ता है उसके साथ।
Hmm.
लेकिन, आ, पीस से जुड़ी हुई भी बहुत भ्रांतियाँ हैं।
Hmm.
<laughs> बहुत सी ऐसे बिलीफ्स कह सकते हैं हम, या बहुत से ऐसे मान्यताएँ कह सकते हैं कि पीस जो है वो बहुत एनर्जी लेस हो जाता है। तो एक्चुअली बहुत सी बातें हम जानेंगे कि क्या मान्यताएँ जुड़ी हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि क्या है, what is really meant by शांति या peace?
Peace is a word which we use very often, but rarely understood. You know, we are all looking for peace. हमें शांति चाहिए, हमें शांति चाहिए, but we are not aware कि what are we looking for. तो क्या होगा, वो होगी भी तो <laughs> पता नहीं चलेगा कि वो है।
पता नहीं चलेगा कि
एक्चुअली अगर देखा जाए तो हम लोग सब शांति अनुभव करते हैं सारा दिन में, लेकिन वो एक नेचुरल स्थिति है, लेकिन उसको हम तब रियलाइज़ नहीं कर पाते। हम रियलाइज़ किसको करते हैं जब हम स्ट्रेस में या टेंशन में होते हैं, क्योंकि वो अननेचुरल है, you know, and at that time we say I want peace. Peace is basically a state of the being. ये सिर्फ एक स्थिति है, मुझ आत्मा की एक स्थिति है, जिसका रिजल्ट क्या होगा कि जो मेरी थॉट्स होंगे वो बहुत पॉजिटिव और फोकस्ड होंगे।
अंदर एक साइलेंस होगा। एक है साइलेंस, एक है नॉइस, you know. तो पीस डजेंट मीन कि कोई बोले नहीं, कुछ करे नहीं। बाहर से हो सकता है कि बहुत पीसफुल है, अंदर बहुत नॉइस है।
हम्म।
और नॉइज़ क्या है? ये सब डिस्टर्बेंसेस, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। So peace is basically silence of the mind. तो साइलेंस ऑफ द माइंड में ये मतलब नहीं है कि zero thoughts.
Hmm.
Some people think peace silence मतलब no thoughts. No, thoughts focused.
हम्म।
आपको जिस चीज़ के बारे में जिस क्षण सोचना है और जितना सोचना है और जिस रूप से सोचना है, बस उतना ही करना है। हमें ये प्रोग्राम अभी करना है, वन थॉट होगा नहीं होगा, ठीक होगा नहीं होगा, कहीं कुछ प्रॉब्लम तो ना हो जाए।
तो ये पॉजिटिविटी के साथ, you know, जो फोकस जो थॉट्स की आप बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो पॉजिटिव रहे।
Positive, they will always be positive. जो नेगेटिव थॉट्स होते हैं वो बहुत फास्ट चलते हैं and they will be more towards worry, anxiety, tension, fear.
हम्म। हम्म।
तो पॉजिटिव थॉट्स बहुत फोकस्ड होंगे और उसका रिजल्ट आपके एटीट्यूड में आएगा, आपके बिहेवियर में आएगा।
हम्म।
अगर नॉर्मल प्रैक्टिकल में भी हम देखें तो पीस इज़ एक्चुअली एक्सेप्टेंस, स्वीकार कर लेना कि अभी जो चीज़ जैसी है वैसी बिल्कुल ठीक है, बट विद द वर्किंग कि इसको आगे और ठीक किया जा सकता है, you know.
हम्म।
तो अभी क्या होगा, पीस, शांति मेरे मन में तब होगी जब मैं एक्सेप्ट कर लूँ कि आप अभी जो हैं जैसे हैं बिल्कुल ठीक। तो ये क्षण शांति, और फिर मैं आपको अगले क्षण के लिए आपके साथ ये डिस्कस भी कर सकती हूँ कि आप क्या-क्या चेंज कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर मेरे अंदर ये चल रहा है, नहीं इनको ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये क्या पहना हुआ है, ये नहीं पहनना चाहिए, ऐसे नहीं बैठना चाहिए, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, this is peacelessness, I am not accepting you as you are.
ये ठीक नहीं,
तो पीस इज़ के सिचुएशन जैसी है एक्सेप्ट करना, लेकिन साथ में भविष्य के लिए उसको चेंज भी करना। पीस मतलब आप जो हैं जैसे हैं आपको स्वीकार करना, इवन अगर आपका ओपिनियन मेरे ओपिनियन से different.
मेरे ओपिनियन से अलग है। This is what I wanted to ask कि when I when you से कि आप एक्सेप्ट कर लूँ, मैं आपको एक्सेप्ट कर लूँ जैसी आप हैं, तो मैं क्या सोच के एक्सेप्ट करूँ कि आप सही हैं, आप भी जैसी हैं अपने परिप्रेक्ष्य में, अपने लिए, या मेरे लिए भी सही हैं आप?
एब्सोल्युटली। आप अपने परिप्रेक्ष्य में, अपने दृष्टिकोण से, आप जिस सिचुएशन में अभी हैं, आप बिल्कुल ठीक हैं।
हाँ, उसके लिए, है ना।
एब्सोल्युटली
लेकिन मेरे अगर मेरे पास अगर कॉन्फ्लिक्ट है या मेरे विचार अ, या मेरा परसेप्शन डिफरेंट है, तो वो मेरा है, मैं एक्सेप्ट उसको भी करती हूँ।
राइट।
क्या यहाँ ये आ जाता है कि देन गिवन हो गया, you know से
नहीं, गिवन नहीं हुआ, क्योंकि मैंने ये भी एक्सेप्ट किया कि आप जो हैं वैसे भी ठीक है। मैंने ये भी पहले तो अब देखो, औरों को हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते जब तक हम अपने आप को।
हम्म, खुद को ना।
Very often it is that अगर हम अपने आप को नहीं एक्सेप्ट कर पाते तो अंदर बहुत टर्मोइल है, बहुत डिस्टर्बेंस है, तो औरों को एक्सेप्ट करना तो सबसे पहले see it's a very thin line which will be understood with experience, क्योंकि मोस्टली जैसे ही हम सुनते हैं अच्छा एक्सेप्ट करना मतलब क्या, मतलब कुछ नहीं बोलना, जो है वो जैसा है वैसे चलता है, you know that's a very, we have to do it and see it कि ये कैसे होता है।
That's what I'm saying. Hmm.
कि अभी आप let's say for example I want to tell you कि this dress is not looking nice, I feel wear some other dress. अब ये मेरा आपको बोलना कि I think आप अपनी ड्रेस चेंज कीजिए, एक है कि आपको देखते ही इस ड्रेस में मैं कहूँ कैसी पहनी है, क्या है, ये अच्छी नहीं लग रही, ये कलर इन पे, सो मच ऑफ टर्मोइल।
Hmm.
अब ये नेगेटिव एनर्जी जब आप तक पहुंचेगी, ये पहले पहुंच जाएगी और फिर मैं आपको शायद बहुत प्यार से भी ऊपर से बोलूँ कि you know Kanupriya I think change your dress, लेकिन आपको तब तक मेरे से इतनी नेगेटिव एनर्जी मिल चुकी होगी।
That I'll start getting irritated.
Absolutely. And आप बोलेंगे क्यों, मुझे तो बिल्कुल ठीक लग रही है, मैं नहीं चेंज करती।
Hmm.
क्यों? क्योंकि आपको ऑलरेडी मेरे से रिजेक्शन, क्योंकि मैंने आपको इंटरनली रिजेक्ट कर दिया, मैंने रिजेक्ट कर दिया आपको, भले मैं ऊपर से बहुत पोलाइटली बोलूँ कि वैसे तो बहुत अच्छा लग रहा है, पर you know अगर आप, तो I try to be very politically correct in my words, but here I am totally distorted.
Hmm. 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 Hmm.
तो वो एनर्जी ऑफ रिजेक्शन सारी आप तक पहुँच गई है, आपने उसको <laughs> रिसीव किया और आपने कहा who are you to tell me, मुझे पता है कि मेरे लिए क्या राइट है।
Goes.
No ट्रांसफॉर्मेशन और अंदर इतना टर्मोइल। नाउ एक्सेप्टेंस इज आपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जो पहना है वो बिल्कुल ठीक है, वो बिल्कुल ठीक है।
Hmm.
This is not just for saying, it's for really understanding and accepting.
That's actually very important, you know. Usually हम क्या करते हैं, पॉलिटिकली करेक्ट रहते हैं जैसा आपने कहा, या कि कहीं, अ, उसकी भावनाओं को ठेस ना पहुंच जाए सामने वाले को, क्योंकि हमें गलत लग रहा है और हम, that's very true sister Shivani, because at times we feel कि वो गलत है। जैसे आप पेरेंट्स भी कहते हैं कि उनको फिर सुधारेंगे कैसे, जो गलत कर रहा है उनको सुधारेंगे कैसे। तो अंदर से हमें ये एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है कि वो अपने पर्सपेक्टिव में वो सही है।
एंड बिल्कुल जैसे ही हम वो व्हेन आई एक्सेप्ट यू ना, ऐसे ही कि आपने जो पहना है भले मुझे बिल्कुल नहीं पसंद आए, ठीक है, again that difference of opinion will be there, but I accept कि you like it, ठीक है, एंड आपकी चॉइस को मैं रिस्पेक्ट करती हूँ, तो आई एक्सेप्ट here.
हम्म।
Accept करने से क्या होगा, यहाँ कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी, तो एनर्जी की जो क्वालिटी है वो बहुत पॉजिटिव रहेगी। तो आपको अगर मैंने इंटरनली एक्सेप्ट किया, आपको वो एक्सेप्टेंस की एनर्जी अपने आप पहुंच जाएगी। फिर ऊपर से इवन अगर मैं डायरेक्टली बोल दूं कि you know what, ये आप पे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, तो भी आप चेंज करोगे।
तो it will not.
बिकॉज़ आपको जो एनर्जी मिली है वो एक्सेप्टेंस की है। तो वो जो चाहिए ना हार्मनी, कि अंदर से एक्सेप्ट कर ले, फिर बाहर से आप चेंज ला सकते हैं। लेकिन अंदर से डिस्टर्ब कर लेते हैं, फिर बाहर से सोचते हैं हमने इतने प्यार से बोला फिर भी उन्होंने नहीं माना।
हम्म। अच्छा, यहाँ अटैचमेंट विद डिटैचमेंट वाला फैक्टर भी एक बार फिर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब हमारा कोई अपना हमें दिख रहा है कि गलत कर रहा है तो हम कैसे ना उसको रोकें।
हम्म। हमें अपना दिख रहा है कि वो गलत कर रहा है, जैसे ही वो थॉट आया कि वो गलत कर रहा है, रिजेक्शन,
वो हमारा हम्म। हम्म।
ये गलत है। सी दैट वन थॉट कि ये गलत है, उसने इतनी सारी, ये अगर आप जो कर रहे हैं वो आई फील, आप जो कर रहे हैं वो ठीक है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से वो ठीक नहीं है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। अब अगर आप अपने आप को इवैल्यूएट करें तो सारा दिन आप सुबह उठते से ही आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है ये डिस्टर्बेंस क्यों इतना चलता, क्योंकि एट एवरी स्टेप हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, हम लोगों को नहीं एक्सेप्ट कर पाते हैं, हम सिचुएशंस को नहीं एक्सेप्ट कर पाते हैं।
हम्म।
पेपर इधर क्यों फेंक दिया, आज चाय में चीनी कम क्यों नहीं, ज़्यादा क्यों, ऐसे क्यों, वैसे क्यों, वो अभी तक आई क्यों नहीं, वो ड्राइवर क्यों लेट हो गया, माई क्यों नहीं आई, खाने में आज ये क्यों बना, एट एवरी स्टेप डिस्टर्बेंस। ये ऐसे क्यों बोल रहे हैं, ये ऐसे क्यों चल रहे हैं, जजमेंटल, हर एक के ऊपर जजमेंट पास करना is our birth right.
And actually it is harming us. You know, अगर हमें, हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है, सभी अगर हमारे दर्शक जो जुड़े हैं, कि कहीं ना कहीं ये जो हम ये सोचते हैं कि अच्छा दूसरे के लिए अच्छा नहीं है अगर हम जजमेंटल हो रहे हैं, but I think it's harming us.
It's harming us because यहाँ वो वही है। जस्ट रिमेंबर ऑलवेज कि शांति ऑलरेडी यहाँ है। अभी मेजोरिटी हम लोग कहते हैं शांति चाहिए, नो वेयर आउटसाइड, कहीं से नहीं मिलेगी। ये शांति है। जैसे ही हम ये जजमेंटल बनना शुरू करते हैं, क्रिटिसाइज इंटरनली करना शुरू करते हैं, हम खुद अपनी शांति को
भंग कर रहे होते हैं।
तो अगर एक्सपीरियंस करना है एक दिन, what is peace, just accept everything and everybody the way they are, and that is peace.
Hmm. And in fact, I, again, yes, you know, when we talked about it कि एंटीडोट है एंगर का, तो जहाँ एक्सेप्टेंस आ जाएगी फिर वहाँ एंगर का सवाल ही नहीं होता, इरिटेशन का सवाल ही नहीं होता, क्योंकि हमने ये भी देखा था कि इरिटेशन या एंगर तभी शुरू होता है जब दूसरा हमारे अकॉर्डिंगली नहीं कर रहा या सिचुएशन नहीं होती।
क्यों? क्योंकि हमने डिसाइड किया था ये राइट तरीका है, आप उस राइट तरीके के साथ मैच नहीं कर रहे, तो गुस्सा, गुस्सा क्यों आया? क्योंकि अंदर की शांति डिस्टर्ब हुई, डिस्टर्बेंस क्रिएट हुआ out in the form of anger. तो इसलिए peace in a very simple way is just acceptance.
हम्म।
फिर एक्सेप्ट करके then change, that's very important. अभी कई लोग क्या कर रहे हैं, हाँ छोड़ दिया, एक्सेप्ट कर लिया ना जी, वो जो है जैसे है एक्सेप्ट कर लिया,
छोड़ देते जैसे हैं स्वीकार है, ठीक है, तो उसके ऊपर काम करना भूल जाते हैं, हम काम नहीं करते हैं।
वो अपने को भी फिर वैसे ही एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो अपने आप को भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं समझते।
हम्म। हम्म।
एक्सेप्ट कर लिया जी, हम ऐसे ही हैं, हम चेंज नहीं हो सकते, that's not true.
हाँ, ये
Acceptance in this moment and then change for the next moment.
Actually sister Shivani, ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जितने हमारे पास मेल्स भी आते हैं कि कहीं ना कहीं मैं चेंज नहीं कर सकता, मैं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा, मैं क्यों गलत, मैं क्यों करूँ, मैं चेंज क्यों करूँ, मैं उनके लिए क्यों बदलूँ, वो ब-, उनको बदलना चाहिए। तो यहाँ ये सवाल उठता है कि हम हमेशा उसको क्यों अपने ऊपर काम नहीं करने को तैयार होते।
Lazy. <laughs> We don't want to work and simple ये है कि I am perfect, मैं राइट हूँ।
हम्म। हम्म।
सी हम, क्योंकि एक्चुअली हर एक राइट होता है इंटरनली, वही हमने देखा था कि कोई रॉन्ग अपने आप तो करता ही नहीं है, इसीलिए दूसरे को रॉन्ग नहीं समझना चाहिए क्योंकि वो रॉन्ग नहीं करते हैं, वो अपने दृष्टिकोण से राइट करते हैं।
हम्म।
और इसीलिए I want you to change because I feel I am right, you are wrong.
Hmm.
And I feel कि जो भी ये डिस्टर्बेंस क्रिएट हुआ ये आपकी वजह से क्रिएट हुआ, तो चेंज किसको होना चाहिए? आपको चेंज होना चाहिए।
आपको
मैंने तो कुछ नहीं किया। और मुझे अपने आप को अगर मैं देख भी लूँ रुख के बीच में, तो मुझे अपने आप को चेंज करना तो बहुत मुश्किल लगता है, औरों को बोलना तो बहुत इजी लगता है, अपने आप पर वर्क करना बहुत मुश्किल लगता है।
हम्म। हम्म। क्योंकि अपने आप से कभी बात ही नहीं की हुई एक्चुअली।
एब्सोल्युटली। तो अपनी कमज़ोरियों को हम ढक देते हैं और ऊपर से फिर वो गुस्सा करके और शोर मचा के औरों के ऊपर उसको डाल देते हैं एंड फिर बोल देते हैं अब आपको चेंज होने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
तो we avoid the work.
In fact हाँ, हम कहते हैं कि मैं तो हूँ ही ऐसा, मैं तो जानता ही हूँ कि मैं ऐसी हूँ, तो फिर अब ये तो समझना ही पड़ेगा, एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा।
नहीं, हम जस्टिफिकेशन भी तो दे देते हैं कि मैंने गुस्सा क्यों किया, इसीलिए किया क्योंकि आपने गलती की थी, मुझे नहीं तो थोड़ी गुस्सा करना था। तो always the finger is outside.
hmm.
क्यों? क्योंकि सबसे रॉन्ग बिलीफ सिस्टम वो ये था कि मेरी मन की स्थिति का जिम्मेवार,
बाकी सब लोग हैं।
इसलिए अगर मैं डिस्टर्ब्ड हूँ तो भी जस्टिफाइड है, कोई ना कोई जिम्मेवार, मैं अपसेट हूँ तो भी कोई जिम्मेवार, मैं नाराज़ हूँ तो भी कोई जिम्मेवार, मैं खुश हूँ तो भी कोई जिम्मेवार।
सिस्टर शिवानी, जहाँ पीस की बात आती है वहाँ, अ, जो एंगर के साथ, एंगर के साथ ये जुड़ा है कि भाई कहीं कोई गलती हुई है, तो पीस के साथ ही फॉरगिवनेस की भी बात आती है। तो, अ, because peace leads to forgiveness, और अगर हम दूसरी तरफ देखें तो forgiveness also leads to peace. तो ये दोनों एक कॉन्फ्लिक्ट, मतलब एक ऐसे दो साथ-साथ चलते हैं। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि व्हाट कम्स फर्स्ट?
हाँ, कौन सा वाला करें तो दूसरा वाला अपने आप आ जाएगा।
बिल्कुल, कि क्षमा करना ज़्यादा ज़रूरी है तो शांति मिलेगी, या अगर हम शांत हो जाएंगे तो हम क्षमा भी कर पाएंगे
यस, आ, दोनों करके देख सकते हैं। एक्चुअली अगेन No राइट और रॉन्ग। अगर हम क्षमा कर सकते हैं, क्षमा करके भूल जाते हैं कि किसी ने कोई हम जो समझते हैं गलती की, तो अगर हम क्षमा कर सकते हैं तो शांति अपने आप आ जाएगी।
स्वयं ही।
और जितना जितना हम सहज औरों को क्षमा करते जाएंगे तो शांति बनी रहेगी। तो एक ऑप्शन ये है कि क्षमा करते जाएं, अपनी शांति को वापस बरकरार लाएं। लेकिन दूसरी बात यह है कि क्षमा करें किसको?
हम्म।
अभी तक हमें क्षमा इसलिए करना था क्योंकि गलती आपने की थी।
That's very मैं इसी पे आना चाह रही थी कि जब हम क्षमा की बात करते हैं,
Actually the whole concept of forgiveness is going to change.
हाँ, it does not exist I think.
It doesn't exist. कि whom to forgive.
Hmm.
अभी तक था you hurt me, then you will come to me, sorry, I will say hmm, ठीक है ठीक है.
hmm. हम्म।
Why? Because I have taken that authority कि you have hurt me, now I have to forgive you. And then after one day or two days or whatever, हम जाकर बोल देते हैं चलो आपको माफ़ किया, you know.
हम्म।
So आपको माफ़ किया मतलब आपने मुझे हर्ट किया था, आज मैंने आपको माफ़ किया। लेकिन अब तो हमें समझ में आ गया कि आप तो मुझे हर्ट ही नहीं कर सकते, मैं हर्ट हुई अपनी डिस्टर्बेंस की वजह से। तो क्षमा अगर करना भी है किसी को तो मुझे अपने आप को क्षमा करना है।
तो वो अपने आप को
तो जहाँ पीस का रियल मीनिंग समझ में आ जाता है, एंगर का कारण समझ में आ जाता है, तो वहाँ फॉरगिवनेस का कॉन्सेप्ट ही बिल्कुल चेंज हो जाता है। Because then I do not have to forgive anybody, because everyone is fine the way they are.
hmm.
It was my weakness and I will overcome it. That's fine.
hmm.
Who do I have to forgive?
Oh, that's so beautiful actually.
I don't have to forgive anybody. और पीस मेंटेन करने से क्या होता है, my कॉन्शियसनेस अवेकन्ड है ना, क्योंकि कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, तो क्लैरिटी इन थिंकिंग, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कोई नेगेटिव वेस्ट थॉट्स नहीं, इंटेलेक्ट भी बिल्कुल शार्प हो जाती है। तो उससे हमारी डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। एक तो सच और झूठ है ना, आजकल हम बहुत धोखा खाते हैं कि सच क्या है, झूठ क्या है, सच बोल रहे हैं नहीं बोल रहे हैं, you know this not judgement करने के लिए कि आपको जज नहीं करना, लेकिन मुझे मेरे लिए तो पता होना चाहिए।
हम्म।
वो धोखे से अपने आप को तो मुझे बचाना पड़ेगा ना कि कोई मुझे चीट करके चला जाए तो आप गलत हैं वो बात नहीं है, लेकिन मुझे अपनी तो प्रोटेक्शन करनी पड़ेगी। उसके लिए मेरी परखने की शक्ति बहुत अच्छी चाहिए। दूसरा, डे टू डे मेरी लाइफ में मेरे लिए क्या सही है क्या गलत है, वो भी डिसीजन पावर आज नहीं है। We don't know what is right what is wrong for me.
hmm.
तो जब हम वो शांति की स्थिति मेंटेन रखते हैं अंदर, सच और झूठ की पहचान, सही और गलत की पहचान बहुत क्लियर होने लग जाती है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि मेरी फीलिंग्स, मेरी थॉट्स, मेरी इमोशंस, ये मेरी अपनी क्रिएशन है, चाहे वो कितनी भी गलत है इस टाइम या चाहे वो कितनी भी सुंदर है, ये मेरी अपनी क्रिएशन है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हम्म।
और दूसरा, इंटेलेक्ट बहुत शार्प हो जाती है कि मेरे लिए सही या गलत क्या है, कोई कंफ्यूजन नहीं। क्यों? क्योंकि हमने हर एक जो है जैसा है एक्सेप्ट कर लिया, तो हमारी जो बुद्धि है वो अनबायस्ड हो जाएगी। अभी बायस्ड बहुत है, ये सही ये गलत, सारा दिन चेकिंग, तो अपने लिए क्या सही और गलत है उसको ध्यान देने का बिल्कुल मार्जिन ही नहीं है, क्योंकि सारा दिन जजमेंट बाहर की तरफ है, तो एनर्जी सारी कहाँ जा रही है?
हम्म। दूसरों के ऊपर कर रहे हैं।
तो उसमें फिर प्रॉब्लम आती है।
बिल्कुल सिस्टर शिवानी, आज एक और एस्पेक्ट समझ में आया कि जहाँ हम, अगर आप मुझसे, आपने सवाल नहीं पूछा, लेकिन अगर आप मुझसे पूछते कि पीस पहले आएगी या क्षमा पहले आएगी, तो मुझे लगता था कि मैं यही कहती कि क्षमा पहले आएगी और उसके बाद आप पीसफुल होंगे, क्योंकि आप कम्प्लीटली अगर क्षमा कर पाएंगे। लेकिन आज पर्सपेक्टिव ही बदल जाता है कि क्षमा हमें करना किसी को है, किसे है, क्योंकि क्षमा करने की ज़रूरत ही नहीं बचती जब किसी ने कोई अपने पर्सपेक्टिव से हर कोई सही है। It's a wonderful way to live actually, if we can, but we might be able to the way it's happening, you know, जिस तरह से हम देखते आ रहे हैं। आज की इस पूरी बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति, पूरे कॉन्फिडेंस से अब मैं कह सकती हूँ।
ओम शांति।
अगर आपके पास कोई सवाल है, कोई ऐसी बात है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, हर बार की तरह खुला निमंत्रण देते हैं। आप हमें फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं या फिर ईमेल कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 099 99 744 555.
Awakening with Brahmakumaris में शांति के कुछ और स्वरूप, शांति से जुड़ी हुई कुछ ऐसी मान्यताएं जो कहीं ना कहीं ऐसी धारणाएं हैं जो कहीं ना कहीं हमें शांति के रास्ते पर ले जाने से रोकती हैं, उनको और खंगालेंगे। मुलाकात करेंगे अगली कड़ी में। दीजिए इजाज़त। ओम शांति।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om.